हेलो एवरीवन, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स सब बहुत अच्छे हो गए। तो फैमिली, ये मेरा रेगुलर मतलब लगातार ब्लॉग चल रहा है। कल मैं नहीं कर पाई थी कि क्योंकि बहुत लंबा ब्लॉग हो गया था। तो यहाँ पर देख सकते हैं नहा कर आ गई हूँ और अभी कपड़ा नहीं धोई हूँ, क्योंकि अगर नहाने में कपड़ा धोने लगती ना तो फिर एक दो बज जाते। अभी छोटा दिन भी कर रहा है ना तो बिल्कुल टाइम नहीं मिल रहा है। तो पहले मैं नहा कर आज बाल भी धोना था, बाथरूम वगैरह सब घिसना था, तो इसके वजह से आ, कपड़े मैं सोच रही हूँ छत पे जाके धो लूँगी। तो देखिए नहा कर आकर और थोड़ा मैं पूजा पहले सबसे पहले पूजा कर लूँगी। बिस्किट तो खा ली हूँ क्योंकि दवा मेडिसिन लेना रहता है तो मैं बिस्किट वगैरह खा ली हूँ। उसके बाद आ गई हूँ पूजा करने। अब तुलसी माँ को जल दूँगी और पूजा करने में मैं ऐसे ही प्रसाद चढ़ाती हूँ जैसे डेली का पूजा होता है वैसे ही। बस सिर्फ मंगलवार और गुरुवार और संडे को थोड़ा सा टाइम लगता है पूजा करने में मुझे। यहाँ पर नाश्ता कर लूँगी और अब आ गई हूँ छत पे, मेरी बेटी को लेकर आ गई हूँ स्कूल से। और उसको देखिए यहाँ पे मैं बहुत सारा कपड़ा था, सोफ़े का कवर और पिल्लो कवर वगैरह, और इनका भी बहुत सारा मेरे हस्बैंड का कपड़ा था। तो ऊपर में जो टिपड़ा है ना मम्मी या ये जब से रखा हुआ था तो उसमें पानी था मेरे पास, तो मैं खुद से ही चढ़ाई हूँ, इतना वज़न भी बहुत ज़्यादा था। तो देख सकते हैं यहाँ पे पहले मैं उसका ड्रेस वगैरह था, यूनिफॉर्म वगैरह सबको नहीं उसको आई है तो सब भी मैं धो दे रही हूँ। दो दिन बच्चे हैं ना, ठंडी में बहुत गंदा कर रही है कपड़े वगैरह भी, ठंडी क्या है ऐसे भी गर्मी में भी करती है। तो यहाँ पे देखिए पहले मैं धो ले रही हूँ, थोड़ा सा छत पे अच्छा लग रहा था, धूप भी था ना। मैं बाल देखिए धोए हैं तभी तक झाड़े भी नहीं, बिल्कुल टाइम ही नहीं मिलता है, बच्चे रहते हैं तो। और उसके बाद आई तो उसको खाना खिलाई, छत पे लेकर ही आई उसको खाना खिलाने के लिए, और दोपहर का खाना बनाई हूँ। तो देखिए यहाँ पे कपड़े धोने के बाद होते होते करीब चार पाँच बज जाता है ऐसे। और उसको मैं फिर खाना खिलाऊंगी, वो बैठी हुई है, जब तक मैं नहीं खिलाऊंगी वो खाती नहीं खुद से। यहाँ पर धूप थोड़ा सा ही है तो पूरा रात आज छत पे ही ऐसे ही कपड़े डाल के छोड़ दूँगी, क्योंकि वो दो तीन घंटा में अभी सूखेगा नहीं। अब जैसे ही हल्का हल्का धूप अब आने लगा है और अभी का धूप बहुत अच्छा लग रहा था, तो वही छत पे एक बोड़े था वो उस पर बैठने के लिए, क्योंकि यहाँ पे छत इतना गंदा होता है ना, जिस दिन पानी आता है उस दिन पूरा छत धोते हैं। लेकिन वो कारखाना यहाँ पे चलता है, शुगर फैक्ट्री है, उसके वजह से पूरा ब्लैक ब्लैक निकलता है, तो उसके वजह से आप ज़मीन में तो ऐसे बैठ ही नहीं सकते, छत चप्पल ही इतना गंदा हो जाता है कि मत कहिए। यहाँ पे सारे कपड़े में मैं चिमटा लगाती हूँ क्योंकि उड़ ना जाए।
अभी शाम के देख सकते हैं पूरे छः बज गया है और इधर शाम का दिया बत्ती हो गया है। अभी हम लोग थोड़ा सा जा रहे हैं मार्केट और डॉक्टर के पास मुझे दिखाना है, थोड़ा सा मेरा प्रॉब्लम चल रहा है कुछ, तो बताऊंगी कभी कि क्या प्रॉब्लम चल रहा है। आज का उनका दे बुलाए थे, कल ही बुलाए थे, कल मेरे हस्बैंड का मतलब ड्यूटी था इसलिए नहीं जा पाए। तो अभी हम लोग चलते हैं और कुछ कुछ लूँगी, कुछ वेजिटेबल्स, सब्ज़ी वगैरह, फ्रूट्स देखती हूँ। और तो चलिए एक टेलर को दी हूँ ड्रेस, वो भी बनाने के लिए दिए थे, गला ज़्यादा बड़ा हो गया था तो वो भी नहीं अभी तक दिए हैं। तो आप लोग भी चलिए, मैं सोची थोड़ा बात कर लेती हूँ। छत से आगे कपड़ा धोकर देखिए शाम भी बहुत जल्दी होने लगा, छः बजे ही अभी।
डॉक्टर वगैरह के बाद दिखाने के बाद यहाँ पर मेरी बेटी बोल रही पेस्ट्री खाना है, तो उसको पेस्ट्री के पास मतलब भैया के पास लाए हैं तो उसको ले दिए हैं। थोड़ा सा वेजिटेबल लिए, एग लिए। और ये है मैं बाजरे की रोटी बनाई हूँ। ठंडी में मैं प्रेफर करती हूँ थोड़ा सा कि बाजरे का फ़ायदेमंद भी है, मेरे हस्बैंड को ज़्यादा उनको पसंद है। तो मैं दो तीन के जी ऐसे पिसाई थी, अभी तक चल रहा है, मम्मी है तब से। फिर शाम को आने के बाद सिर्फ रोटी बनाई, मन कुछ नहीं करा था, बहुत लेट हो गया था, आठ बज गया था ऐसे। तो देखिए अंडा भुजी बना रही हूँ और इसमें देखिए ओनियन को मैं दो ओनियन ली थी और टमाटो और नमक डालकर ढक दे रही हूँ, हरी मिर्ची सबको। इसमें सिर्फ मसाला कुछ नहीं डालती हूँ मैं, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्ची डालती हूँ, नहीं तो हरी मिर्ची मैं डाली हूँ। उसको मैं अच्छे से पहले फ्राई कर लूँगी। और एक चार एग ली थी क्योंकि थोड़ा बहुत मेरी बेटी खाती है एग एग वगैरह उसको अच्छा लगता है, चिकन वगैरह उतना नहीं खाती है। और अभी ठंडी में क्या है ना, नॉनवेज वगैरह खा भी सकते हैं क्योंकि गर्मी में तो पिंपल्स वगैरह का भी और गर्म भी करता है बहुत ज़्यादा। इसको थोड़ा सा सुखाना पड़ता है, इसमें थोड़ा सा मॉइस्चराइज मोस्ट मतलब पानी ज़्यादा रहता है, तो धीमे धीमे गैस पर अच्छे से सुखाने के बाद देखिए बन गया है। धनिया पत्ता नहीं था, भूल भी गई थी। तब हम लोग नाश्ता मतलब रात का डिनर करते हैं, आप लोग भी आ जाइए।
हेलो गाइस, यहाँ पे देखिए मैं तोड़ रही थी पालक और बहुत अच्छा पालक था, अभी खाना भी हो गया। और इधर मेरी बेटी बेचारी एकदम थकी हुई है क्योंकि सुबह जाती है और हम लोग डेली मार्केट मतलब चले जा रहे हैं, मतलब लगातार ही हो जा रहा है, उसकी वजह से उसका स्टडी होमवर्क हो नहीं पाता है। आए ही आठ बजे तो क्या कर सकती है। तो देखिए यहाँ पे बेटी वो रोटी भी नहीं खाई है, सिर्फ थोड़ा सा अंडा का भुजिया खाई, थक गई बेटा। देख रहे इसका आँख से ही पता चल रहा है कितना नींद आ रहा है इसको। <laughs> तो मैं अभी तोड़ ली पालक क्योंकि सुबह में बिल्कुल टाइम वगैरह नहीं मिलता है। हिंदी हो गया बेटा?
नहीं।
नहीं कि हिंदी बेटा
कितना बजे?
बहुत सारा। देखिए इसको नींद कितना आ रहा है, तुरंत सो जाएगी आँख बंद करते ना बेटा। रोटी आधा खा लो, बाजरे की रोटी।
Take care guys.
सो फैमिली, ये है दोपहर का क्लिप और रात को मैं बस शूट नहीं कर पाई थी, बहुत थक गए थे, पूरा दिन काम चालू रहता है, हर वुमेन का घर का वही रहता है हाल। तो यहाँ पे देखिए एग और आ, आलू मटर सबका मतलब बहुत टेस्टी बना था सब्जी। मैं हमेशा ऐसे बनाती हूँ, बहुत पसंद आता है मेरे हस्बैंड को। तो यहाँ पे देखिए आलू और एक को उबाल कर उसको छील ली हूँ, ठंडा कर कर उसको मैं अच्छे से फ्राई करूँगी और सबको एक साथ ही मैं डाल दे रही हूँ। एक कढ़ाई नॉन स्टिक बहुत फ़ायदा रहता है कि मतलब मतलब चलाना भी नहीं पड़ता है खुद से ही। देखिए वो उसके हिला देती हूँ, बस हो जाता है। इसमें नमक डालकर और उसको अच्छे से लाल कर दूँगी, बस अब उसको निकाल लूँगी।
यहाँ पर उसी तेल में थोड़ा और तेल डाली हूँ क्योंकि थोड़ा सा तेल ज़्यादा मतलब मुझे नॉनवेज वगैरह में लगता है। तो यहाँ पे जीरा, तेज़पत्ता और लाल मिर्ची डालना है सूखी वाली, तो मेरे पास सूखी वाली लाल मिर्ची अभी ख़त्म हो गया। इसमें मैं चार ओनियन ली थी, थोड़ा सा साइज़ में था छोटा छोटा ही, तो चार ओनियन को मैं अच्छे से इसको फ्राई करूँगी नमक डालकर। नमक डालने से ही होता है ना कि प्याज जल्दी सॉफ्ट हो जाता है, लाल हो जाता है। ओनियन देख सकते हैं लाल हो गया। इसमें मैं कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ कलर के लिए और बस इसको डालने के बाद धीमा गैस कर देना बिल्कुल। ये है अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और गोलकी जीरा यानी काली मिर्च सबका पेस्ट बनाकर, और ये थोड़ा सा मसाला थोड़ा सा ज़्यादा डाली हूँ क्योंकि थोड़ा सा चावल के साथ खाना है और इसके वजह से चावल रोटी दोनों बनाई थी। तो इसको मैं अच्छे से अब फ्राई करूँगी बिल्कुल धीमे गैस पर। ये है मसाले में डाल रही हूँ धनिया पाउडर दो चम्मच, हल्दी और लाल मिर्ची तीखी वाली। ये सबको डालकर धीमे धीमे गैस पर अच्छे से फ्राई करते हैं और देखिए तेल छोड़ने लगा है। फिर उसके बाद मैं टमाटो डालूँगी क्योंकि टमाटो पहले डालने से ना वो मसाला अच्छे से फ्राई नहीं होता है। तो पहले मसाला को मैं अच्छे से फ्राई कर ली थी, अब टमाटो डालकर। और ये देखिए इसको ढक कर मैं फ्रा फ्रा मतलब टमाटो को गलाती हूँ। और इसमें है मीट मसाला डाल रही हूँ मैं। मीट मसाला चिकन मतलब नॉनवेज में मुझे छोले वगैरह भी मैं मीट मसाला डालती हूँ, थोड़ा सा उसका टेस्ट मुझे अच्छा लगता है। आप चाहो तो सिर्फ गरम मसाला भी डाल सकते हैं। यहाँ पर अच्छे से उसको धीमे धीमे गैस पर जब तक तेल पूरा नहीं छोड़ने लगे। ये है मटर, तो थोड़ा सा गर्म पानी में मैं इसको कर दी थी, लास्ट में डाल रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। देख सकते हैं तेल छोड़ने लगा है। अब इसमें मैं पानी डाल दूँगी और ये स्वाद के अनुसार नमक डाली थी और देख सकते हैं। और इसमें अब गरम मसाला डाल रही हूँ, घर का बना हुआ है, मैं बनाई हूँ तो बहुत टेस्टी बना था। आप इसको रोटी चावल सबके साथ खा सकते हैं। एक का मैं दो resepi आप लोग के साथ शेयर की हूँ, बताना कौन सा अच्छा लगा आप लोग को और टेस्टी कौन सा है। यहाँ पे मैं बीच, यहाँ पे देख सकते हैं बीच में मैं रोटी बना रही थी तो दूसरे तरफ मैं गैस को कर दी थी और इसको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर इसको मैं आराम से करीब पंद्रह से बीस मिनट तक खौलने दी थी, क्योंकि एग में जब तक पूरा ग्रेवी का मसाला जाता है ना तो बहुत टेस्टी लगता है। तो इसलिए देखिए बन गया मेरा egg करी। और मैं, मुझे बहुत भूख लगी थी तो मैं बेटी को लाने गई, उसके बाद लेकर उसको आई और जस्ट मैं थोड़ा सा खा लूँगी क्योंकि मेरे हस्बैंड को अभी आने में बोल रहे हैं कि अभी एक घंटा और लगेगा, तो मुझे भूख लग गया था तो एक रोटी खा लूँगी। और इसके साथ ना बाजरे की रोटी ग्रेवी वाला इसलिए बनाई हूँ कि बहुत टेस्टी लगता है, देख सकते हैं। तो आप लोग भी ट्राई करिएगा, अगर आप लोग ट्राई नहीं किए तो बहुत टेस्टी सच्ची में लगा था। सो फैमिली, अगर मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगे हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा कि आपका मेरा वीडियो देख, देखने को मिले, नोटिफिकेशन मिले। तो यहाँ पे देखिए उसका बर्थडे गिफ्ट मिला है मैप, इंडिया मैप, क्योंकि बच्चे को अभी से ही दिखाएं मतलब सीखेगी कि कैसे कहाँ है। तो ये मैं इसके पापा।